नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल निस्वार्थ ज्यान पर इश्वर की शरण में आने पर व्यक्ति को जूट नहीं बोलना चाहिए, कर्ज नहीं लेना चाहिए, चुगली आधी नहीं करनी चाहिए, उधार मांग कर भी नहीं खाना चाहिए अगर आपको कोई अपनी मर्जी से खाने के लिए व्रत में कुछ देता है, तो उसे आप खा सकते हैं, लेकिन व्रत में कम से कम उधार मांग कर फल आधी नहीं खाना चाहिए, इससे पाप लगता है और व्यक्ति की पवित्रता भंग हो जाती है दोस्तो नमबर दो, सोमबार का व्रत हो या सावन का व्रत आपको नाशपाती नहीं खाना चाहिए, दरसल इस फल का नाम नाश यानी नाश करने वाला होता है, इसलिए इस फल को व्रत में नहीं खाना चाहिए, व्रत आधी को छोड़ कर किसी और दिन आप कभी भी खा सकते हैं लेकिन अगर जिस दिन आपका व्रत हो उस दिन नाशपाती का सेवन नहीं करना चाहिए भगवान को भी नाशपाती नहीं चरहाना चाहिए दोस्तों कुट्टू या सिंगाढ़े का आठा खाने से भी आपका व्रत तूट सकता है आपको बता दें लंबे समय से रखा हुआ आठा आपका व्रत भंग कर सकता है दरसल पुराने आठे में घून आदी कीड़े वगएरह पढ़ जाते हैं जो ठीक तरह से दिखाई भी नहीं देते ऐसा आठा खाने पर दरसल आप मांस का सेवन करते हैं और व्रत में कीड़े खाना घोर पाप के बराबर माना गया है और आपका व्रत भी भंग हो जाता है वरत में ताजा आटा खाना चाहिए लंबे समय से रखे हुए आटे में कीड़े पढ़ जाते हैं ऐसा कभी न करें वरत हमेशा शुद्धता में ही रखना चाहिए सावन का महीना बढ़ा ही पवित्र महीना माना गया है इसी लिए ये पांच चीजें भगवान शंकर के पास कभी न रखे तो चलिए जानते हैं दोस्तों नंबर एक जहां रखा हो शिवलिंग या महादेव की कोई भी प्रतिमातों वहाँ पर भूल कर भी चपल जूते लेकर नहीं जाना चाहिए जरा सोचिए जब आपके कमरे में कोई चपल लेकर प्रवेश करता है तो आपको कितना क्रोध हाता है इसी कारण महादेव भी आपसे नाराज हो जाते हैं और आपको मिलने वाला फल नश्ट हो जाता है ऐसे में मंदिर में नंगे पाव ही प्रवेश करना चाहिए क्योंकि चमडे की चपल हमेशा अशुद्ध रहती है इस से देव शक्ती नाराज होती है दोस्तों नमबर दो अकसर महिलाओं को मासिक धर्मा जाता है और वो बिना किसी को बताए पूजा पाठ कर लेती है जो कि शास्त्रों में वर्जित माना गया है इस समय महिलाओं को जान कर भी अंजान नहीं बनना चाहिए अगर आपको मासिक पीड़ा है तो घर के बने मंदिर में या बाहर बने मंदिर में कभी प्रवेश नहीं करना चाहिए इससे देव शक्तियां नाराज होकर आपसे क्रोधित हो सकती है ऐसे समय में शिवलिंग को छूना घोर पाप के बराबर माना गया है जरा सोचिए ऐसी अवस्था में जब महिला को बुरा लगता है तो इश्वर को कितना बुरा लगेगा इसी लिए महिलाओं को ऐसी अवस्था में मंदिर यात्रा घर में पूजा पाठ भगवान की प्रतिमा को छूना या तुलसी में पानी भी नहीं डालना चाहिए तुलसी का पौधा भी सूख जाता है जब देव शक्तियां नाराज होती है तो लाजमी है कि घर में कंगाली और गरीबी लड़ाई जगड़े होने लगते हैं ऐसा कभी मत करना दोस्तो नमबर तीन शास्त्रों में बताया गया है कि जहां होता है शिवलिंग तो वहाँ पर सभी शक्तियां सक्रिय रहती है अगर घर में होता है शिवलिंग तो वह व्यक्ति महादेव की गृपा सदैव पा लेता है वास्तु शास्त्र के अनुसार शिवलिंग से हर वक्त उर्जा का संचार होता रहता है इसी लिए शिवलिंग पर जल धारा हमेशा होनी चाहिए जो उर्जा को शांत रखता है कुछ लोग अपने घर में शिवलिंग तो रख लेते हैं लेकिन वो एक हफते के बाद जल चड़ाते हैं जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता अगर आप जल नहीं चड़ा सकते तो आप अपने घर में शिवलिंग स्थापित कभी न करें जो कि गरुड पुरान में बताया गया है इससे उल्टा घर में विनाश होता है दोस्तों नमबर चार शास्त्रों में बताया गया है कि तुलसी और महादेव का बैर माना गया है इसी कारण तुलसी में शिवलिंग और गणेश की प्रतिमा को नहीं रखा जाता कई लोग जाने अंजाने में शिवलिंग को तुलसी में रख देते हैं और घर में परेशानियां आना शुरू हो जाती है इससे महाशक्तियां क्रोधित हो जाती है दोस्तों पौरानिक मान्यताओं के अनुसार बेलपत्र चरहने से शिव जी का मस्तक शीतल रहता है बेलपत्र से भगवान शिव की पूजा करने से दरिद्रता दूर होती है और व्यक्ति सौभाग्य शाली बनता है इससे हनुमान जी भी प्रसन्न होते हैं क्योंकि वे शिव के ही अवतार हैं और इस बात को शायद ही कोई जानता हो दोस्तों पहले आप ये जाने कि बेलपत्र का उप्योग और इसके लाभ कैसे मिलते हैं दोस्तों नमबर वन तीनों लोकों में जितने तीर्थ स्थल प्रसिद्ध हैं वे सभी तीर्थ स्थल बेलपत्र के मूल भाग में स्थित माने जाते हैं इस बात को शायद ही कोई जानता हो दोस्तों नमबर टू यदि बेल का व्रिक्ष घर के बीचों बीच या पूर्व दिशा में लगा हो तो घर में धंधाने की कोई भी कमी नहीं रहती और परिजन खुशाल रहते हैं दोस्तों अब जानते हैं बेल पत्र से जुड़ी कुछ खास बातें चतुर्थी, अश्टमी, नवमी, चतुरदर्शी और अमावस्यातितियों को संक्रान्ति के समय और सोमवार को बेल पत्र नहीं तोड़ना चाहिए पूजा से एक दिन पूर्व ही बेल पत्र तोड़ कर रख लें दोस्तों आपको बता दें, बेल पत्र कभी अशुध नहीं होते यदि आपको पूजा के लिए नया बेल पत्र नहीं मिल रहे है तो आप किसी दूसरे के चढ़ाए हुए बेल पत्र को स्वच जल से धोकर भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं दोस्तों बेल पत्र में तीन पत्तियां होनी चाहिए कटी फटी पत्तियों का बेल पत्र भगवान शिव को अर्पित गलती से भी मत करना कटी फटी पत्तियों को अर्पित करने से शिव का अपमान माना जाता है और बेल पत्र का भी इसलिए बेल पत्र की पत्तियां एक दम साफ होनी चाहिए दोस्तों सावन के इस पवित्र महीने में अगर जिस व्यक्ति को पांच संकेत मिल जाए तो इससे ये पता चलता है कि महादेव आपकी भक्ति से बहुत प्रसन्न है और आपको धनी होने से कोई भी नहीं रोग सकता तो चलिए जानते हैं दोस्तों नंबर एक बैल का दर्वाजे पर आना नंदी महाराज भगवान भोलेनात के बाहन है नंदी को भगवान शिव का द्वारपाल भी कहा गया है नंदी महाराज को बुद्धी और ग्यान का प्रतीक माना गया है शिव के मंदिर के बाहर हमेशा नंदी महाराज विराजित रहते हैं लेकिन अगर सावन के इस पवित्र महीने में अचानक से नंदी महाराज आपके दर्वाजे पर आजाए और घर की चौकट को सींग मारने लगे तब आपको समझ लेना चाहिए कि भगवान शिव आपके घर में आने वाले हैं जो कि ये एक उनके आने का संकेत है भगवान शिव आपकी भक्ती से बहुत प्रसन्न है और आपके घर में खुशियाँ आने वाली है आपको धनी होने से कोई नहीं रोग सकता लेकिन याद रहे नंदी महाराज को तिलक लगा कर मीठा भोग जरूर खिलाए दोस्तो नंबर दो सावन के पवित्र महीने में अचानक से आपके सपनों में अगर शिवलिंग दिखाई दे जाए अर्थात भगवान शिव दिखाई दे जाए तो इसे आपको ये समझना चाहिए कि अब आपके जीवन से परेशानियों का अंत जल्दी हो जाएगा भगवान शिव आपकी सच्ची आराधना भक्ती से बहुत खोश है और वो आपके घर में आने वाले हैं ऐसे में याद रहे शिव की भक्ती में कोई भी कमी नहीं आनी चाहिए घर को गंदा मत रखना क्योंकि आपके घर में भगवान शिव आने वाले हैं दोस्तों नमबर तीन शास्त्रों के अनुसार माना गया है कि नीलकंठ भगवान शिव का प्रतीक है अगर आपके घर में सावन के महीने में नीलकंठ छट पर आकर बैठ जाए तो उसे भूल कर भी मत भगाना क्योंकि ये भगवान शिव का प्रतीक माना गया है ऐसे में आपको खुश होना चाहिए क्योंकि भगवान शिव आपकी भक्ती से बहुत खुश है शास्त्रों में बताया गया है कि नील कंठ अगर मनुष्य के घर पर आकर बैट जाए तो साक्षात घर में महाशिव के आने के संकेत माने गए हैं अब आपके बुरे दिन जाने वाले हैं कहते हैं श्री राम ने इस पक्षी के दर्शन करने के बाद ही रावन पर विजय प्राप्त की थी दोस्तों नमबर चार सावन के पवित्र महीने में अचानक से घर में काला साप निकल आए तो बहुत ही शुभ माना गया है इसे बिलकुल भी न मारे ये भगवान शिव के आने का संकेत है जिनकी भक्ती से महादेव प्रसन्न होते हैं तब महादेव किसी खास अवसर पर ही अपने दर्शन देते हैं सावन का महीना बहुत ही पवित्र महीना माना गया है यही वो महीना है जिसमें भगवान शिव धर्ती पर आते हैं और उसी घर में अपना वास बना लेते हैं जो सच्चा भक्त होता हो सपनों में किसी मंदिर में नाग नागिन का जोड़ा देखना बहुत ही शुभ माना गया है ये घर में शिव के आने के संकेत हैं अब आपको खुश होने की जरूरत है दोस्तों नमबर पांच सावन के शुभ अवसर पर सोमवार के दिन डमरू की आवाज घंटियों की आवाज सुनाई दे जाए तो ये अत्यंत शुभ माना गया है इसका अर्थ ये है कि भगवान भोले नात आपसे प्रसन्न है और जल्दी आपके घर और जीवन में प्रवेश करने वाले हैं जिससे आपका आर्थिक संकट दूर होकर जीवन में सुख सम्रिध्धी आने वाली है महादेव आपसे बहुत खुश है दोस्तों अब जानते हैं सावन के पवित्र समय में मंदिर में घंटी क्यों बजाई जाती है घंटा क्यों बजाया जाता है ताली क्यों बजाई जाती है मंदिर के अंदर कारण क्या है शंकर के मंदिर में घंटी क्यों बजाई जाती है शंकर के मंदिर में घंटी को क्यों बजाया जाता है ताली को बजाना क्यों ना करा जाता है शिव मंदिर में किस लिए करा जाता है तो ये पुरान है कि मंदिर के अंदर या घर के अंदर आप गरुन घंटी जब जाते हो घंटी का नाथ जब करते हो तो शिव महापुरान की कथा और लिंग पुरान की कथा विश्णु पुरान की कथा कहती है मात्र घंटी का नाद कर देने से जितने भूमी पर तीर्थ है जितने साधक साधना कर रहे होते हैं जितने तप-तप कर रहे होते हैं जितनी पवित्र नारी स्त्री का पालन कर रही होती है, जितने दान हो रहे होते हैं, कुछ समय पर जिस समय तुमने घंटी बजाई है, उस पल वो सारे पुण्य घंटी का नाद करते से तुम्हारे खाते में आ जाते हैं। हमारे खाते में आ जाता है, खीचा चला आता है। हमारा भाग्य प्रबल हो जाता है, दोस्तों चाहे कुछ भी हो जाए। दोस्तों, आज के समय में उधार देना या लेना हर व्यक्ति के जीवन में जरूरी सा हो जाता है। कोई किसी को उधार देता है तो इस बात के लिए कि उन्हें उनके जीवन में अच्छी चीजें वापस प्राप्त हो सके तो इसकी वजह से वो उधार देते हैं। तो कुछ व सावन के महीने में तो ऐसा न करें। तो आपके घर से भोले नाथ दुसरों के घर चले जाते हैं और आपको वो नहीं प्राप्त हो पाता जो भोले नाथ आपके लिए करने वाले थे तो सबसे पहले आपको इस बात का ध्यान जरूर रखना चाहिए। दोस्तों इसी तरह सावन का महीना धन प्राप्ति का महीना भी माना जाता है। भोले नाथ साक्षात आपके घर के अंदर आगमन करने के लिए आते हैं तो इस बात का आपको ध्यान जरूर रखना चाहिए कि सावन के महीने में भूल कर भी कोई व्यक्ति आपसे धन उधार मांगने के लिए आता है। तो आपको उसे उधार पैसा नहीं देना चाहिए और सावन में आपको किसी अन्य व्यक्ति से उधार भी नहीं लेना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि सावन के महीने में आप उधार देते हैं या लेते हैं तो वो धन कभी भी लोट कर नहीं आता बलकि इस समय धन देने वाला और लेने वाला दोनों कर्ज में डूब जाते हैं दोस्तों सावन का महीना भगवान भोले नाथ को दूध अभिशेक करने का भगवान भोले नाथ को दही अभिशेक करने का महीना माना जाता है और भगवान को सफेद चीजें चड़ाई जाती हैं दोस्तों इस बात का ध्यान रखें सावन के महीने में अगर भोले नात को चरहने के अलावा कोई व्यक्ति सुभह सुभह के समय आपसे दूध, दही, छाच या फिर संध्याकाल के समय में उधार मांगने के लिए या ऐसे ही मांगने के लिए आ जाता है तो आपको भूल कर भी किसी अन्य व्यक्ति को नहीं देना चाहिए अगर आप भोले नात को चरहने के अलावा ऐसा कार्य करते हैं तो मान लीजिए आपके घर की लक्षमी दुसरों के घर चली जाती है और साक्षाथ भूले नात के क्रोध का भी आपको सामना करना पड़ेगा दोस्तों सावन के पवित्र महीने में आपको उन बातों का ध्यान ज़रूर रखना चाहिए जो दान पुन्य से जुड़ी होती है दान पुन्य करना हिंदुस्तान की परंपरा रही है हर व्यक्ति दान पुन्य करके सावन के पवित्र महीने का लाब उठाता है लेकिन सावन में आपको दो प्रकार के वस्त्र न तो खरीद कर लाने चाहिए और नहीं किसी व्यक्ति से लेने चाहिए और नहीं किसी व्यक्ति को देने चाहिए इसके अंदर पहली चीज तो होती है काले और सफेद कपड़े आप विशेश रूप से ध्यान रखे भूल कर भी किसी भी सुहागिन महिला को सफेद कपड़े, उधार या फिर दान दक्षणा के तौर पर नहीं देने चाहिए माना जाता है कि अगर आप ऐसा करते हैं तो उसके वैवाहिक जीवन को ये प्रभावित करता है और उसके वैवाहिक जीवन में दुखा जाते हैं तो इसी वजह से इसका ध्यान रखना चाहिए दोस्तों विशेश तौर पर काले कपड़े आप किसी को भी दान के तौर पर या उधार के तौर पर सावन के महीने में नहीं देनी चाहिए ऐसी मान्यता है कि अगर आप ऐसा करते हैं तो सामने वाले व्यक्ति के जीवन में कंगाली आ जाती है और देने वाले व्यक्ति के जीवन में राहु दोश लग जाता है और साक्षात भोले नाथ उस व्यक्ति से क्रोधित होने लगते हैं तो इस बात का आपको जरूर ध्यान चाहिए दोस्तों महिलाओं की आदत होती है कि जब रसोई के अंदर किसी प्रकार का सामान कम या ज्यादा होता है तो अपने आस पडोस में मांगने के लिए आ जाती है तेल घी या फिर अपने घर की हल्दी ये तीनों चीजें सौभाग्य का प्रतीक मानी जाती है जिस घर मे ये चीजें होती है माना जाता है कि सावन के महीने के बाद उसके घर में सुख सम्रिद्धी बनी रहती है तो सावन के महीने में अपने घर से किसी को भी भूल कर भी इस प्रकार की चीजें आपको उधार न तो देनी चाहिए और नहीं लेनी चाहिए अगर आप ये गलती कर तो देखते ही देखते आपके परिवार पर दुखत परिणाम देखने को मिल सकते हैं और आपके घर की सुख समध्धी दूसरों के घर चली जाती है। दोस्तों सावन के महीने में बासी रोटी दान नहीं करनी चाहिए नहीं किसी जानवर को खिलानी चाहिए बासी रोटी हमेशा बासी ही कहलाती है इसलिए अगर आप भोले बाबा की कृपा पाना चाहते हैं तो ऐसे में ताजी रोटी तथा ताजे बने चावल ही खिलाने चाह पेद कपड़े न दे जो आपके अपने पहने हुए और अपने पुराने कपड़े भूल कर भी किसी को भी दान के तौर पर या फिर पहने हुए कपड़े किसी को भी ऐसे ही नहीं देने चाहिए। तो हमेशा इस बात का ध्यान रखे अपने पहने हुए कपड़े कभी किसी को न दे। आप चाहे तो सावन में बाजार से नए कपड़े खरीद कर दान दे सकते हैं।